गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में प्रयाग प्रशस्ति का लेखक कौन था के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा, इससे पहले वाले वीडियोस में हमने गुप्त काल के बारे में आपको काफ़ी कुछ पढ़ा दिया है, तो आप प्लेलिस्ट में जाके और गुप्त काल में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो देखिए पढ़ते हैं प्रयाग प्रशस्ति का लेखक कौन था। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा और यदि कोई हमारे वीडियो में कमी हो, गलती हो तो आप हमें सुझाव दे सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो पढ़ते हैं प्रयाग प्रशस्ति। चंद्रगुप्त प्रथम के बाद उसका सुयोग्य पुत्र समुद्रगुप्त साम्राज्य की गद्दी पर बैठा। वह लिच्छवि राजकुमारी कुमारदेवी से उत्पन्न हुआ था। समुद्रगुप्त न केवल गुप्त वंश के बल्कि संपूर्ण प्राचीन भारतीय इतिहास के महानतम शासकों में गिना जाता है। निसंदेह है उसका काल राजनीतिक तथा सांस्कृतिक दोनों ही दृष्टियों से गुप्त साम्राज्य के उत्कर्ष का काल माना जा सकता है। समुद्रगुप्त की जानकारी का प्रमुख साधन देखिएगा प्रयाग प्रशस्ति। ठीक है, समुद्रगुप्त के इतिहास का सर्वप्रमुख स्रोत उसी का अभिलेख है जिसे इलाहाबाद स्तंभलेख अथवा प्रयाग प्रशस्ति कहा जाता है। इसकी रचना उसके संधिविग्रहिक सचिव हरिषेण ने की थी। कनिंघम के मतानुसार यह लेख मूलतः कौशाम्बी में खुदवाया गया था। इस मत के समर्थन में दो प्रमाण प्रस्तुत किए जा रहे हैं। अभिलेख के ऊपरी भाग में मौर्य शासक अशोक का एक लेख अंकित है जिसे उसने कौशाम्बी में खुदवाया था। चीनी यात्री ह्वेनसांग अपने प्रयाग विवरण में इसका उल्लेख नहीं करता। प्रयाग प्रशस्ति में कौशल के शासक के रूप में महेंद्र की चर्चा है। कौशल का अभिप्राय दक्षिण कौशल से है, जिसमें आधुनिक मध्य प्रदेश के बिलासपुर, रायपुर, संबलपुर शामिल थे। इसकी राजधानी सिरपुर थी। दक्षिण कौशल को समुद्रगुप्त ने जीतकर अपने राज्य में मिला लिया था। समुद्रगुप्त का कार्यकाल 335 से 375 ईस्वी तक था। इसे भारत का नेपोलियन कहा गया है। मध्यकाल में मुगल शासक अकबर ने इसे कौशाम्बी से मंगाकर इलाहाबाद के किले में सुरक्षित करा दिया था। प्रयाग स्तंभ पर समुद्रगुप्त के लेख के अलावा अशोक के छह मुख्य लेखों का एक संस्करण, रानी का अभिलेख, कौशाम्बी के महापात्रों को संघ भेद रोकने संबंधी आदेश, जहांगीर का एक लेख तथा परवर्ती काल का एक देवनागरी लेख भी उत्कीर्ण मिलता है। प्रयाग प्रशस्ति में किया गया वर्णन देखिएगा क्या है।
इस लेख में समुद्रगुप्त की मृत्यु की तिथि नहीं दी गई है। इसमें अश्वमेध यज्ञ का उल्लेख नहीं मिलता, जबकि समुद्रगुप्त के सिक्कों में पता चलता है कि उसने अश्वमेध यज्ञ किया था। अभिलेख के अंत में यह उल्लेखित मिलता है कि इस काव्य की रचना उस व्यक्ति ने की है जो परम भट्टारक के चरणों का दास था तथा जिसकी बुद्धि स्वामी के समीप कार्यरत रहने के कारण खुल गई थी। इस प्रशस्ति की रचना समुद्रगुप्त के जीवन काल में ही की गई थी। ठीक है, तो एक ये छोटा सा वीडियो था, लेकिन एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, अतः आप वीडियो को अच्छे से ध्यान से देखिएगा और यदि कोई हमारे लायक सुझाव हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और हमारे YouTube channel IndiaOldDays को आप सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नए नोटिफिकेशन मिले और आप इतिहास विषय की अच्छे से तैयारी कर सकें। ठीक है, तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।